जो reckless privatization कहा जाता है अंधा दुन्ध निजी करण बिना सोचे समझे सरकारी संस्थानक्रों को बेचने का जो काम है उस कड़ी में एक नया ध्याय जोडने का काम भारतिये जनता पार्टी करने जा रही है और इसलिए मुझे लगता है BJP को अपना नाम बदल कर बेचे जाओ पार्टी कर लेना चाहिए और ये कारण है कि हम इसको बेचे जाओ पार्टी बुला रहे हैं अब पता चला है कि सरकार ने ये निर्णाय लिया है कि जिन सरकारी बैंकों को वो बेचेगी उसमें से पूरी तरह अपना शेर बेच कर निकल जाएगी ये वो सरकारी बैंक हैं जिसमें पहले एक क्यावन प्रतिशत होना चाहिए था फिर ये बात हुई कि 26 प्रतिशत स्टेक हो अब ये बात है कि सरकारी बैंकों को पूरी तरह बेच दो ये एक नया अध्याय है reckless privatization अंधादू निजी करण में और इसके बहुत ही मुश्किल और खतरनाक परणाम होने वाले है बैंकों का जब nationalization हुआ 1979 में मुझे लगता है आजाद भारत में economic policy में सबसे बड़ा और शायद सबसे सहसी निर्णय इंदरा जी ने लिया था कुछ निजी clutches से banking को निकाला गया निजी हाथों से और public sector banks बनाए गए क्योंकि ये सिर्फ आर्थिक संस्थान नहीं है ये सामाजिक नयाय का सामाजिक empowerment का एक tool बने एक जरिया बने देश के उन जाकों में जहां पर private bank आज भी जाकने नहीं जाना चाहता है वहां पर आपको public sector bank की शाखा जरूर मिलेगी चाहे कृशी हो लगू मध्यमुद्योग हो मचुवारे हो cottage industry हो इनको रिर देने में private sector bank आज भी कतराते हैं उनको priority lending पर रिर देने का काम के विकास में इन्होंने मदद करी funds दे कर तो public sector bank को को सिर्फ एक आर्थिक संस्थान के रूप में नहीं सामाजिक न्याए सामाजिक सशक्तिकरण का एक माध्यम बना कर देखना पड़ेगा और उससे पलड़ा जहाड़ लेना सिर्फ एक अनैतिक और गेर जिम्मेदार सरकार कर सकती है यह जो परमपरा है बेच डालो बेच डालो सेल लगा दो फायर सेल लगती है वो कर दो इंडिया उन सेल कर दो बेचे जाओ पार्टी की यह जो परमपरा है यह उसके डियने का पार्ट बनता जा रहा है और जादा दूर जाने की जरुवत नहीं पिछले दो महीने में उठा कर देख लीजे क्या क्या किया है इस देश के हर व्यक्ति को किसी चीज़ पर विश्वास हो नहो L.I.C. पर विश्वास जरूर होता है और उसकी लाइन भी है जिन्दगी के बाद भी जिन्दगी के साथ भी L.I.C. जैसे और्गनाईजेशन का गलत लिस्टिंग करना गलत समय पर लिस्टिंग करना का ये परड़ाम है कि L.I.C. की वैल्यू का करीब 18 बिलियन डॉलर समाप्थ हो चुका है नश्ट हो चुका है ये उसके वैल्यूएशन का एक तिहाई हिस्सा है इसका जवाब कौन देगा इतने बड़े संस्थान का जिस पर इस देश के लोग विश्वास करते है उसका इस तरह का मूल्यांकन करके इस तरह से विनाश्कारी आईपी उलाके आपको क्या मिला 18 बिलियन डॉलर का लॉस ये भी सच है कि पिछले दो महिने में मजबूरन सरकार को अपना ये जो रेकलेस प्राइविटाइजेशन था ये जो अंधा धुंद निजी करण था इसको रोकना पड़ा मैं चार चीजों का नाम यहां पर और आपकी जानकारी के लिए बता दू ये वो कंपनीज है जो प्रोफिटेबल है ये मुनाफ़ा कमाती है ये जरूरी है इस देश के लिए ऐसी कंपनियों को बेचा जा रहा है एक चीज होती है चलो कंपनी मुनाफ़ा नहीं कमा रही है लॉस में है और नॉन स्ट्रीजिक सेक्टर में, यह स्ट्राटीजिक सेक्टर में कमपनीज हैं, यह मुनाफ़ा कमाती हुई कमपनीज हैं, और अभी 10 सेक्ट में आपको बताएंगे कि एक्चुल कारण क्या है बेचने का, खेर, बीपी सील से बात शुरू करते हैं, BPCL की बिक्री इसलिले रोकी गई क्योंकि तीन में से जो दो निवेश करने वाले लोग थे जो भाग गए, उनको इस सरकार की नीतियों पे विश्वास नहीं है, उनको जिस तरह की पानून नियम हो, SENA का, BSF का, Forces का, Pavan Hans बहुत काम आता है, Pavan Hans की क्यानवन प्रतिशक भागेदारी एक ऐसी कंपनी को बेज दी गई, जिसके खिलाफ NCLT Kolkata ने फैसला सुनाय हुआ है क्योंकि वो दिवालिया कंपनी के लिए अपने जो एक कमिट्मेंट था, उसको पूरा नहीं कर पाई थी, ऐसी कंपनी के लिए बेज दी गई Central Electrics Limited ये Science and Technology मंत्राले का एक PSU है Critical Material प्रोवाइड करता है Defense को, Energy Department को Energy Programs को इंडिया के और Railways को Severely Under Value किया गया 100% Equity एक ऐसी कंपनी को बेज दी गई, जिसका कोई Scientific Background नहीं था और भाजपा के Politicians से उसके Links थे जब पता चला कि दो बिडर के ही आपस में संबंद हैं तो उसको रोका गया, और ये भाजपा से Link लोग थे और Container Corporation of India, Concord जो Railway का एक पार्ट है Congress ने इसी Platform से उसके खिलाफ लगातारा आवाज उड़ाई थी एक Back Door Arrangement हो रहा था कि कैसे उनके द्वारा अरजप, उनके जो Land Parsons थे उसको एक Private Company को दिया जा रहा था बिना किसी मुल्यांकन के बिना किसी पैसे को लिए, उसको भी रोका गया, तो पिछले दो महिने में LIC का सर्वनाश करने के बाद Pavan Hans, Concore, CEL और BPCL की CEL को रोकने पर विवश हुई है ये सरकार